हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. I hope आप लोग बढ़िया होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि पुदीना को अपने होम गार्डन में कैसे लगाएँ। पुदीना को आप चाहे गमले में लगाएँ, चाहे टोकरी में लगाएँ, चाहे बॉटल में लगाएँ, चाहे आप फील्ड वगैरह में कहीं भी लगा सकते हैं। पुदीना लगाना बहुत आसान होता है, ये बहुत जल्दी से ग्रो कर जाते हैं। तो देखिए, चाहे आप पुदीना को पानी में ही लगा सकते हैं, तो मैं मिट्टी में लगाऊँगी पुदीना। ये देखिए, मैंने टेन परसेंट मिट्टी मिलाया है इसमें और बाकी सारे गोबर के खा, देसी गोबर के खाद हैं। मैं इसको मिलाकर बॉटल में रख ली हूँ। अब मैं इसमें पुदीना लगाऊँगी। अगर हम पुदीना के साइंटिफिक नेम की बात करें तो मेथा आर्वेंसिस बोलते हैं। अगर हम इसके फैमिली की बात करें तो ये लेमिएसी है। इसको मेंथा भी बोलते हैं और प्रचलित नाम जो है सबसे ज़्यादा वो पुदीना है। पुदीना को सबसे पहले कहाँ पाया गया तो वो मिस्र में पाया गया। चीन के साहित्य में भी इसका उल्लेख मिलता है। इसकी जो विधिवत खेती है जम्मू कश्मीर में किया गया सबसे पहले। गाइस, मैं पुदीना का जड़ वाला हिस्सा लगा रही हूँ, चाहे तो आप उसका ऊपरी वाला हिस्सा भी लगा कर ग्रो कर सकते हैं, और मैं तो जड़ वाला ही लगा रही हूँ। मैंने लगाने के बाद इसको पानी बराबर मात्रा में डालते रहना है सुबह शाम, ये बहुत जल्दी ग्रो कर जाएंगे। गाइस ये देखिए, मैं जड़ वाला हिस्सा ही लगा रही हूँ, आपको ऐसे लगा देना है। आजकल पुदीना की गाइस दो प्रजातियां बड़े पैमाने पर उगाई जा रही हैं। एक मेंथा पिपरीटा, इसे बिलायती पुदीना कहते हैं, जिसे अमेरिका, यूरोप व अन्य देशों में उगाया जाता है। और दूसरा है मेंथा आर्वेंसिस, जिसे जापानी पुदीना कहते हैं, जिसे ब्राज़ील, जापान, चीन, फार्मोसा और उत्तर भारत में, एशिया व विश्व के अन्य देशों में भी उगाया जाता है। भारत में पुदीना की खेती तीन दशकों से की जा रही है। गाइस, वर्तमान में भारत के उत्तर प्रदेश राज्य में पुदीना उत्पादन में सबसे आगे है। इसका साठ प्रतिशत भाग उत्तर प्रदेश में ही उगाया जाता है। अब इसे मध्य प्रदेश
जैसे और राज्यों में भी उगाया जाने लगा है।
पुदीना हमारे सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। इसका प्रयोग गर्मियों में बहुत ज़्यादा किया जाता है या बहुत ही फ़ायदेमंद भी होता है। अब मैं पुदीना को लगा चुकी हूँ, मैं इसको पानी डाल देती हूँ। इसको फुहारे से पानी देना। अब मैं इसे रख दूँगी, उसके बाद सुबह शाम पानी देती रहूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, वन वीक हो चुके हैं, हमारा पुदीना तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, पुदीना लगाए हुए दो वीक हो चुके हैं और पुदीना अच्छी तरह से तैयार हो चुका है। अब ये ग्रो ही करता जाएगा, इसकी ये बहुत ज़्यादा फैल जाता है पुदीना। आप इसकी कटिंग चाहे तो करते रहेंगे तो ज़्यादा नहीं फैलेगा, अगर नहीं कर रहे हैं तो फैल जाता। गाइस, आज का वीडियो यहीं तक, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तब तक के लिए बाय बाय।